वेलकम टो आलो फ्यू तो आज का जो हमारा पार्ट 58 है उसमें मैं आपको न्यूटिशन के बारे में बताने वाला हूँ पिर ये विध्यारतियों आप सभी न्यूटिशन के बारे में जानते ही होंगे करके जीव जंतों द्वारा भोजन गरहन करने की प्रकिरिया जो हो यह वो क्या है जीव का पोशन कहलाती है ठीक है यह तो इसकी परिबासा है जो हम Adaptive सब्दों में मैंने आपको या पर बता दी कि किसी भी जीव जन्तों का जो भोजन होता है जीव जन्तों को भोजन गरहन करते हैं जीव जन्तों क्या करते हैं तो यह किरिया क्या कहलाएगी पोशन कहलाएगी ठीक है इनके जीव जन्तों द्वारा भोजन गरहन करने की पर किरि होती है विद्यार्तियों हम डेली काम करते हैं काम मतलब हम स्कूल में जाते हैं पढ़ते हैं खेलते हैं कूते हैं या कोई घर का काम करते हैं बोलते हैं चलना यह सभी क्या है यह सभी रख्या काम है तो इस काम को करने के लिए जिस पर कार पैंट्रोल क्या उसकता पढ़ते है एक मोटर साइकल या कार चलाने के लिए अगर आप उससे कार यह करोगे तो सिंप्ली सी बात है आप उसमें और डालोगे तब यह काम करेगी ऐसे ही विध्यारतियों हमारे स्रीर को भी बाहर से कुछ पतार के जरुवत पड़ती है जिसको हम उर्जा के रूप में यूज करते हैं ठीक है हम बोजन करायन क्यों करते हैं ताकि हमें उर्जा प्राप्त हो सके और इस उर्जा को हम कहां यूज करते हैं इस उर्जा को हम अपने देनिक कार्यों में खर्च करते हैं देनिक कार्यों का मतलब अभी आपको बता दिया हम जो भी दिन भर कार्य करते हैं ठीक है यानिके हमारी बोड़ी 24 घंटे कुछ न पुछ करती रहती है कोई न कोई परकिया उसके अंदर चलती रहती है तो इस सभी क्या है इन सभी के लिए हमें उर्जा की जिरुएद पड़ती है तो इसी उर्जा को हम अपने पोशन दुआरा यानिके भोजन के माध्यम से प्रोटीन लेते हैं तो आपने देखा होगा अगर दीरे-दीरे मर्रम पट्टी पर ना लगाओ या मर्रम पट्टी लगाओ तो दीरे-दीरे कुछ ठीक-ठअथ हो जाता है कुछ दिनों ही बाद ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि अगर अपने भोजन में प्रोटीन लेते हैं प्रोटीन की मात्रा लेते हैं तो प्रोटीन क्या करती है हमारे शरीर के अंदर जो सरीर में तूटपूट होती है म्रम्मत होती है उसकी पूर्ति कर देती है ठीक है दो points आपके यहां clear है इसके बात करते हैं अगर मान लेते हैं कि सरीर में कोई रोग जो है अचानक हो रहे हैं बार बार ठीक है रोगों से पर्दिरक्षा एनके जो हमारे सरी के अंदर क्या है? इनके रोगों से लड़ने की सक्ति है उसको भी पोसन के द्वारा ही नियमित बनाया जाता है मालनी जे विध्यारतियों हम अपने भोजन में ऐसे पदार्थ नहीं ले रहे हैं जिससे हमें रोगों से शुरक्सा की जा सके तो क्या होगा? धीरे धीरे हमारे सरीर में रोग अपना घर बना लेंगी ठीक है? और रोगों से लड़ने की जो सक्ति है हमारी वो नश्ट हो जाएगी अगर हम अपने भोजन में उचित यहने के संतुलित आहर नहीं लेते हैं ठीक है? अब बात करते हैं कि संतुलित आहर क्या होगा? अब संतुलित आहर क्या जा होगा? संतुलित ठीक है? संतुलित आहर विद्यार्तियों आपने देखा होगा अगर हम नूडल्स खाते हैं चौमीन बर्गर इस्ट्रागी चीज़े खाते हैं हलागी वह आपकी बहुत इंट्रेस्टिट चीज़ है मुझे यहां मने नहीं करनी चाहिए चल जो मैं आपको मने भी नहीं करता लेकिन आप एक बात नो मशीन तो सभी के पास है तो जनरली में घास काटने की मशीन के बारे में आपको बता देता हूं अगर आप उसमें क्या करोगे उसका जो मुह है उसके अंदर बहुत ज्यादा मात्रा में जो है आप उसके अंदर बाज़रा या चेरी डाल दोगे तो क्या होगा फैज है ना तो जड़ा सोचिए कि ऐसे खाद्य पदार्थ जो हमारे सरीर में कोई फाइदा नहीं करने वाले हैं हम उनको खा लेते हैं अब वहां तो कोई आगे पिछे करने वाला उनको है ही नहीं तो आप क्या करोगे ठीक है तो यह सब चीज़े संतुलिताहर में नहीं आती है संतुलिताहर में वे सभी चीज़े मौजूद होनी चाहिए जिससे हमारे सरीर में उर्जा प्राप्त हो सके और हमारे जो रोगों से डरने की जो पावर है इनुमिटी है इनुमिटी पावर वो बढ़ सके वो ग्रोध कर सके और हमारे सरीर में जो शेल डवलपमेंट है यान ठीक है अब मैं आपको बात बताता हूं एक सुमांगी करण हो सकता है आपके लिए ये नए नाम हो लेकिन इससे समनादित कहीं बार एकजाम में पूच ले जाता है कि बोजन का सुमांगी करण किसे कहते हैं तो विध्यारतियोग ये क्या होगा इसमें ये होगा कि जो हमारी आत्र है पचेवे भोजन का क्या होना आत्मसात होना ठीक है पचेवे भोजन का आत्मसात होना ही क्या क्या लाता है स्वांगी करण क्या लाता है एक ही लाइन में मैंने आपको इसका जवाब दे दिया ठीक है एक जाम में एक दो ब आत्म साथ होना यानिके अंदर ही पर जाना क्या क्या लाता है भोजन का सुवांगी करन क्या लाता है ठीक है विध्यारतियों आपके माइंड में इससे संबंदित बहुत ज्यादा कोशन उठ रहे होंगे कि हमारे लिए क्या चीज अवश्यक है ऐसे कौन से पतात खाएं कि हम ह rifi रोग ना है तो इद्यारत में आपको जान करीं देपर्दित बिमारी चाहे कोई भी बिमारी हो सभी बिमारे यह का जो जुआ होती है वह हमारे खान्पान से संबंदित होती है चाहे वो सरीर में किसी भी जगा कोई भी बिमारी पनप रही हो कोई भी जगा किसी भी पार्ट्स पर उसका निर्मान हो रहा हो वो कहीं न कहीं हमारे जो खाने पीने का प्रोग्राम है system है यानिके जो हुमारा पॉसन है उसी पर पूरी तरह depend है और ऐसा नहीं है कि आपको नहीं पता कि क्या चीज़ खाने से हमें क्या नुकसान होगा इस बात को सभी विध्यारते जन्रलिफ जानते होंगे कि हमें क्या चीज नहीं खानी चाहिए ठीक है अब बात करते हैं आपकी इच्छा की ही कहीं बाहरा आप अपनी जो इच्छा है उसको लेकर कन्षीजन रहते हो मागलों घर में क्रेले बन गए है लोकी बन गई है इस तरह की कोई सब्सकें गई तो अगर आपको अपनी हैं बढ़ानी है माइंड को तेज करना है और सभी पार्कार की व्यमारियों बचकर रहना है तो भईया ये सब चीजे खाने में आपको कोई भी दिख्कत नहीं होनी चाहिए उमीद है कि आपको कभी भी ऑस्पिटल में ज़रुद नहीं पढ़ेगी दवाई खाने की जुरुद नहीं पढ़ेगी अगर आप अपने भोजन में सभी परकार की साग सब्जों को सामिल करें और जो फास्ट फूड है मार्किट के उन्से बचे तो इस परकार अपने संतुली तहार को आप बढ़ावा दे सकते हो धिरे धिरे ये ज्यादा भी दिक्कत नहीं होगी धिरे धिरे आदत पढ़ जाए तो नेक्स्ट वीडियो में आपको कि नृक्टरिशन चे परकारों पर चर्चा करके बताऊँगा कि इतने परकार के होखंगा इने के पेट पोधू वालों पेटीशन रासी है उसकी भी आपर हम चर्चा करें ठीक है प्यारे विद्यार्तले जानेसे पहले में आपको एक बता देता हूँ कि कोई विध्यारतों के मेरे पास comment आते हैं message आते हैं कि क्या हमें जो है like क्या बोलते हैं तो like और subscribe करना है या नहीं करना है भहिए यह भी बात हमें आपको बताओ आपको इसमें interest लेने की कोई जरूत नहीं है हम यहाँ पर यूटूब पर वीडियो से लिए नहीं बना रहे हैं कि आप क्या करो subscribe करो like करो वह आपकी इच्छा है कि करो ना करो लेकिन आपको जो यहाँ पर बात बताई जाती है उसको आप जरूर सुनकर तभी जो आपको मैं फोटो देता हूँ जो पीडियो फाइल देता हूँ उसको आप तभी नोट करें जब तक आपको वीडियो में किसी भी टोपिक पर पूरी तरह तसली ना हो जाए ठीक है तो धन्यवाद